नमस्कार and welcome to esmartereveryday channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा कि कैसे आप IGNOU की तरफ से यहाँ पर जो है जो यहाँ पर Student Innovation Award यहाँ पर निकाला गया है, जिसमें Cash Prize जो है दस हज़ार रुपये आप कैसे यहाँ पर जीत सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट यहाँ पर जानकारी देने वाला हूँ, ठीक है। और वो कौन-कौन से टॉपिक है जिस पे आपको लिखना है, एक और चीज़ यहाँ पर क्लियर कर दूँ, यहाँ पर सिर्फ आपको मेल करना है यहाँ पर लिख के, ठीक है, और अपने हाथ से नहीं लिखना है, ये भी आपको बताऊँगा कैसे आपको टाइप करके लिखना पड़ा है, लिखना वगैरह है। और यहाँ पर दोस्तों कौन-कौन से यहाँ पर स्टूडेंट जो है इस यहाँ पर जो है Student Innovation Award के लिए यहाँ पर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ताकि दोस्तों उनको जो है दस हज़ार रुपये दोस्तों यहाँ पर जीतने का मौका यहाँ पर मिल सकता है, ठीक है। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी यहाँ पर देने वाला हूँ, ठीक है। तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं IGNOU की वेबसाइट पर हूँ और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं इस जो अवार्ड यहाँ पर निकाला गया है दस हज़ार रुपये का Cash Prize, इसका नाम है Student Innovation Award 2022, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरे अवार्ड के बारे में यहाँ पर बता रखा है क्या है। अगर इस अवार्ड के बारे में जानना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं About Student Award 2022 guideline यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा who is eligible to apply innovation award, उसके अलावा why should you apply for innovation award, what are the theme area. Theme area दोस्तों यहाँ पर कुछ टॉपिक यहाँ पर दिए गए हैं, मतलब लगभग चौदह टॉपिक यहाँ पर है। उसी टॉपिक में से एक टॉपिक आपको लेना है जिस पे आप बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वही आपको थीम एरिया यहाँ पर बता रखा है कैसे आपको अप्लाई करना है। लास्ट डेट देखिए, लास्ट डेट दोस्तों यहाँ पर तीस सितंबर तक आपको अप्लाई करना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर पूरी कंप्लीट जानकारी मैं आपको बताता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर जो है इस अवार्ड में Cash Prize कितना यहाँ पर मिलेगा। देखिए Cash Prize के साथ साथ आपको देखिए Cash Prize तो मिलेगा, साथ में आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा, ट्रॉफी भी मिलेगी और Cash Prize फर्स्ट विजेता को दस हज़ार रुपये मिलेगा। साथ में यहाँ पर जो सेकंड विजेता यहाँ पर आने वाले हैं उनको सात हज़ार रुपये और थर्ड विजेता को यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। ये चीज़ें हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे थीम एरिया यहाँ पर बता रखा है। देखिए थीम एरिया में यहाँ पर आप देखेंगे आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर जो है एक से लेके चौदह यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर देख लेना है आप किस टॉपिक में सबसे बेहतरीन यहाँ पर लिख सकते हैं, ये चीज़ें हैं। जैसे कि फर्स्ट में आप देखेंगे health care and biomedical device, agriculture and rural development, या आप फूड प्रोसेसिंग एंड पैकेजिंग के ऊपर लिख सकते हैं। अच्छा, तो इन चौदह में से आपको एक टॉपिक यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। इसके अलावा नीचे जाएंगे तो यहाँ पर देखेंगे, इसके अलावा मैं बात करूँ यहाँ पर देखेंगे अप्लाई करने का प्रोसेस यहाँ पर यहाँ पर अलग है। देखिए यहाँ पर कहीं आपको फिजिकली डॉक्यूमेंट आपको सेंड नहीं करना है, आपको सिर्फ एक मेल करना है और यहाँ पर हैंड राइटिंग से आपको सारी चीज़ें नहीं लिखनी है, ठीक है। मैं आपको अभी बताऊँगा कैसे आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर एक मेल आईडी दिया गया है, इस मेल आईडी को आपको नोट डाउन कर लेना है, ठीक है। तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं इसका लिंक दे दूंगा, इस मेल आईडी को यहाँ पर लिख दूंगा जिससे आप आराम से यहाँ पर मेल कर पाए, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर आपको क्या करना है, एक तो यहाँ पर जो एप्लीकेशन फॉर्मेट है सबसे पहले आपको डाउनलोड करना है। उस एप्लीकेशन फॉर्मेट को मैं अभी दिखाऊंगा, थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए। उसको यहाँ पर डाउनलोड करने के बाद आपको इस मेल आईडी पे मेल करना है, ठीक है। इसके अलावा पाँच से दस मिनट की कोई वीडियो जो है वो आपको यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो आपको यहाँ पर अटैच करनी होगी वीडियो क्लिप, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर जो सारे डॉक्यूमेंट वगैरह है, फोटोग्राफ्स वगैरह है, ये सब कुछ यहाँ पर अपलोड करना होगा, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आप नीचे देखेंगे, यहाँ पर एक दिया गया है application form can be downloaded, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही फ्रेंड्स इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसी पे आपको काम करना है। देखिए कोई अलग से आपको हैंड राइटिंग वगैरह लिखने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, ना ऐसा आपको करना है, नहीं तो आप रिजेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इस एप्लीकेशन फॉर्म को आपको क्या करना है, जैसे कि बहुत सारे कैंडिडेट जो है यहाँ पर लैपटॉप नहीं है, जिनके पास डेस्कटॉप वगैरह नहीं है, वो दोस्तों अपने मोबाइल में इस एप्लीकेशन फॉर्मेट को खोलेंगे, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर फाइल वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पर डाउनलोड वाले ऑप्शन पे जाके माइक्रोसॉफ्ट वर्ड वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो इसके क्या होगा, ये जो फाइल है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी, ठीक है। और मोबाइल में दोस्तों एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कर लेना है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का, तो ये पेज जो है अच्छा आसानी से वो जो ये फाइल वगैरह जो है इसमें ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ओपन कर लेना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और ऐसे ही आपको ओपन हो जाएगा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में। और इसी में आपको लिखना है, हाथ से नहीं लिखना है। जैसे कि सबसे ऊपर यहाँ पर आपको टाइप करना है, जैसे कि अपना नाम यहाँ पर लिखना है, तो जैसे कि आप अपना नाम यहाँ पर आप टाइप कर देंगे। इसके अलावा यहाँ पर एनरोलमेंट नंबर आपका जो भी है, यहाँ पर एनरोलमेंट नंबर यहाँ पर आपको डाल देना है। एड्रेस यहाँ पर फिल करना है, इसी प्रकार से यहाँ पर भरना है। प्रोग्राम कोड आपको डालना है, regional centre, mobile number, email ID यहाँ पर मेंशन करना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको मेंशन करना है। साथ में टाइटल ऑफ इनोवेशन आपको डालना है, जैसे कि मैंने चौदह यहाँ पर आपको टाइटल बताया था ना, उसमें से आपको एक यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, वो यहाँ पर आपको डाल देना है, ठीक है। इसके अलावा नीचे जाएंगे, यहाँ पर चौदह ये टाइटल भी यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिल जाएगा, एन तक यहाँ पर दे रखा है। जो भी टाइटल आपने सेलेक्ट किया है, सबसे पहले फिफ्थ नंबर पर आप देखेंगे क्या पूछा जा रहा है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे फिफ्थ नंबर पे, what is the problem that you want to solve by your innovation. इसमें आपको 100 वर्ड में लिखना है। 100 वर्ड में कैसे लिखेंगे, यहाँ पर छोटा सा तो इसको इसको ऐसे आप यहाँ पर स्पेस मारेंगे या एंटर मारेंगे तो यहाँ पर जगह बन जाएगी और इसी में आपको यहाँ पर ऐसे आपको टाइप करके यहाँ पर लिखना है, ठीक है। हाथ से नहीं लिखना है आपको, यहाँ पर टाइप वाला चलेगा, ठीक है। तो ये आपको लिखना है। फिर उसके बाद यहाँ पर ब्रीफ समरी ऑफ इनोवेशन जो आपने यहाँ पर सेलेक्ट किया है, जो टॉपिक आपने सेलेक्ट किया है उसको यहाँ पर 500 वर्ड में लिखना है। इसके अलावा what are the innovation features, uniqueness of your innovation के बारे में यहाँ पर लिखना है कि उसके फीचर्स वगैरह क्या है। इसके अलावा यूनिकनेस क्या है इनोवेशन का जो आपने यहाँ पर जो है सेलेक्ट किया है थीम, उसको आपको 200 वर्ड में लिखना है। फिर इसके बाद एट्थ नंबर में यहाँ पर देखेंगे what your innovation different better from a similar ones if any in the market, तो यहाँ पर आपको 50 वर्ड में लिखना है। इसके अलावा what are the benefit and target user of your innovation क्या है, ये चीज़ें आपको यहाँ पर लिखना है। तो ये सारी चीज़ें आपको ऐसे ही आपको टाइप करके लिखते हुए जाना है, ठीक है। और फाइनल दोस्तों यहाँ पर अपना डिक्लेरेशन देना है। सबसे यहाँ पर आपको अपना नाम यहाँ पर सॉरी डेट यहाँ पर मेंशन करना है और जिस भी डेट को आप सबमिट करें यानी कि तो इसको आप सेंड करेंगे इस फाइल को, उस उस समय का डेट यहाँ पर मेंशन करना है। यहाँ पर अपना नाम डालना है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों सिग्नेचर आपका हो जाएगा, ठीक है। नाम ही आपको लिखना है, पूरा नाम आप लिख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर सिग्नेचर वगैरह के यहाँ पर यही यही चीज़ यहाँ पर दोबारा से ईमेल आईडी बता रखा है और यहाँ पर दोस्तों इसी मेल आईडी पर आपको सेंड कर देना है, ठीक है। यहाँ पर क्लियर लिखा गया नो हैंड राइटिंग और scan copy will be accepted, तो आपको स्कैन वगैरह नहीं करना है, बिल्कुल नहीं करना है। यही जो जो फॉर्मेट आपको मिला हुआ है वर्ड में आपने ओपन किया है, इसी में आपको लिखना है और इसी को यहाँ पर भेज देना है। साथ में और भी डॉक्यूमेंट वगैरह अगर आप भेजना चाहते हैं तो वो आप लगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसको आपको स्कैन करके नहीं भेजना है, इसी फॉर्मेट में आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे इसी को आपको अप्लाई करना है, ऐसे ही अप्लाई करना है। और इसका जो पीडीएफ का ये मैं फॉर्मेट वाला जो है एम एस वर्ड वाला, इसका मैं डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिसके माध्यम से डायरेक्ट आप इसके लिए यहाँ पर डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। और इसका फॉर्म भरने की लास्ट डेट्स आप देख सकते हैं 30 सितंबर 2022 तक है। इस तक, इससे पहले पहले आपको ये डॉक्यूमेंट वगैरह यहाँ पर सब कुछ यहाँ पर लिख अपना लिखना है, सब कुछ यहाँ पर एक तीन पाँच मिनट की यहाँ पर वीडियो क्लिप भी आपको लगानी है, सब कुछ आपको लगा के यहाँ पर आपको सेंड कर देना है 30 सितंबर 2022 तक पहले पहले, ठीक है। और 30 सितंबर के बाद दोस्तों यहाँ पर जो है IGNOU की तरफ से ये सब कुछ यहाँ पर आपको वेरीफाई वगैरह किया जाएगा। उसके बाद जो भी आपने है अगर आप उसमें सेलेक्ट होते हैं तो आपको दस हज़ार रुपये Cash Prize, साथ में आपको अवार्ड और साथ में आपको सर्टिफिकेट भी यहाँ पर दे दिया जाएगा, ठीक है। तो इससे रिलेटेड कोई भी यहाँ पर जो मुझसे कोई सवाल पूछना चाहते हैं जो मैं नहीं बता पाया हूँ और कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर आपको पूछ लेना है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी प्रकार की ऐसी Authentic एंड Genuine अपडेट के लिए आपको इस चैनल को Subscribe कर लेना है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद।